श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हो दोस्तों? आज हम आपके लिए पौष कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि का एक विशेष उपाय लेकर आए हैं। यह साल का आखिरी दिन है जो कि दिसंबर 31 को आ रहा है, अर्थात रविवार को 31 दिसंबर आ रही है। उस दिन आपने इस विशेष उपाय को अवश्य कर लेना। हम आपको बता दें कि साल के आखिरी दिन पर मघा नक्षत्र में प्रीति योग के साथ साथ आयुष्मान योग का मिलन होगा, जो आपके जीवन की बड़ी से बड़ी समस्याओं का समाधान कर देगा। तो आपने इस विशेष दिन पर एक विशेष उपाय अवश्य कर लेना है। हमारे चैनल पर रोज ही 3 से 4 उपाय डलते हैं। आप अपनी समस्या हेतु एक विशेष उपाय इस दिन अवश्य कर लीजिएगा, ताकि आपके भी जीवन की समस्याओं का समाधान शीघ्र से शीघ्र हो सके। आज इस वीडियो के माध्यम से हम जो आपके लिए उपाय लेकर आए हैं, इस उपाय को आपने उस वक्त अवश्य करना है जब भी आपके जीवन में कोई ना कोई विषम परिस्थिति आ जाए। इस उपाय को उन लोगों ने भी अवश्य करना है जिनके जीवन में कोई लंबे समय से कोई कष्ट चल रहा है, कोई समस्या चलती आ रही है और वो समस्या उनका पीछा छोड़ ही नहीं रही हो, आप परेशान हो गए, तो आपने इस उपाय को अवश्य कर लेना है। इस उपाय को उन लोगों ने भी करना है जिनको लगता है कि उनके जीवन के फ्यूचर में यह संकट आ सकता है, तो संकट मुक्ति के लिए, कष्ट निवारण के लिए आपने इस उपाय को कर लेना है। तो आइए बिना किसी देरी के इस उपाय को समझ लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बता दें, हमारे चैनल पर pradeep mishra ji के उपाय बताए जाते हैं, जिनको हम एक एनिमेशन वीडियो तैयार करके आपको प्रैक्टिकली समझाएंगे किस प्रकार से आपने इस उपाय को करना है, ताकि किए गए उपाय का आपको 100% फल मिल सके। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जिनको इस वीडियो की जरूरत होगी वहाँ तक जरूर शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि उनके भी जीवन की समस्याओं का समाधान हो सके और आपकी भी। तो आइए बिना किसी देरी के इस उपाय को समझ लेते हैं। इस उपाय को करने के लिए आपको ज़रूरत होगी एक शमी के पत्थर की, साथ में आपको ज़रूरत होगी एक बेल पत्थर की। इसके साथ ही आपको लेना है एक कनेर का पुष्प जो कि पीले रंग का होना चाहिए। इसके साथ ही आपको एक लोटा जल लेना है। कोशिश करनी है कि घर के मटके से जल भर ले तो सबसे उत्तम, किंतु यहाँ पर आपने घर से ही जल भरना है और तांबे के लोटे में जल भर ले तो सबसे उत्तम। केवल इन सामग्री से इस उपाय को करना है। इन सामग्रियों को लेकर आपने पहुंचाना है शिवालय। वहाँ पर आपने महादेव के समक्ष ही यह जो एक बेल पत्थर लिया है, एक शमी पत्थर लिया और एक कनेर का पुष्प लिया है, आपने तीनों को इस लोटे के भीतर में भर लेना है और आपने महादेव पर यह लोटा धीरे धीरे समर्पित कर देना है। यदि कोई वस्तु जल समर्पित करते हुए इस लोटे के भीतर में रह जाएगी तो आपने अपने सीधे हाथ से उसको निकालकर महादेव पर समर्पित कर देना है। केवल इतना मात्र करने से आपके जीवन में कितनी भी बड़ी समस्या क्यों ना हो, उसका शीघ्र ही समाधान हो जाएगा, क्योंकि यह शिव पुराण का रामबाण उपाय है जो आपको शीघ्र ही समस्याओं से बाहर निकाल देता है। जानकारी अच्छी लगने पर वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव और श्री शिवाय नमस्तुभ्याम लिखना ना भूलेगा। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए सुंदर सुंदर वीडियोस बनाने के लिए। श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। मिलते हैं अगली वीडियो में।